हेलो दोस्तो मैं अजीम अंसारी बारबंकी उत्तर प्रदेश से केजी एन बाय फॉलॉक फिस फार्मिंग के इस यूटूब चैनल में आपका स्वागत है दोस्तो काफी दुनों से मैं अपने वीडियो नहीं अपलोड कर पा रहा हूं और अपने फार्म का कोई अपडेट नहीं दे पा रहा हूं आप लोगों को क्योंकि आप लोगों को पता है कि मेरी मचलियों में जहर डाल दिया गया था जिसकी वज़े से मेरी लगबग 5,000 में स फ्रेψकिंट किया था शारी मचलियों मेरी इस टैंग मेरी पड़ी ही थी फ्रेश वाटर में दिसमें फॲग भी नहीं था तो चूंकि लाग्डाउन था काम बिल्कुल था था यह नहीं में प्तुरी था टो मैंने दोनों टैंग खाली किए और सारी मचलियों अपने छोटे वाले टैंक में शिफ्ट कर दी थी शिफ्ट करने के बाद इन दोनों टैंकों की सफाई की थी मैंने चूना और ब्लीचिंग पाउडर से खुब अच्छे से रगड़ रगड़ के इनको साफ किया साफ करने के बाद विम साबुन जो होता है बरतन दुनने वाला इस से इनके धुलाई की गई धुलाई करने के बाद एक दिन पड़े रहे सूखने के लिए उसके बाद मैंने इन में फिर से पानी बरा पानी बरने के बाद ये वाले टैंक में मैंने फलॉब बनाया है और इसके बाजु वाला ज रहा है त्टकी मचलियों में मुझे ग्रेडिंग करना था तो जो target मचलियाँ थी है उनको मैंने G 미 साज़े सर्बाड़ मचलियमिस मचलिया है इसमें लगबक 600 फ्रेश वाटर न स्में कोई do Luca अगरा नहीं बना है सिर्फ ऑक्सीजन बीडैकल शिख और चल लाँ प्रेश वाटर है दस बारा पंदरा दिन के बाद में पानी चेंज कर देता हूं आधा टैंक पानी भरता हूं और इसमें मुझे मचलियों को गुरोथ अच्छा नदर आ रहा है तो कि मचलियों इसमें कम हैं तो अमोनिय भी नहीं बनता है पानी की पेरामेटर ठीक रहते हैं और डेंसिटी कम होने की वज़े से मचलियों का ग्रोथ बहुत अच्छा आ रहा है अब अन्दाज़ इस बासे लगा सकते हैं कि मैंने जब इसमें मचलियों डाली थी तो कुछ का वजन डेड़ा तौन भींभ मैंने दो मचलियों पकड़ी तीन चेक करने के लिए तो उसमें एक मचली का वेट ता अलग बग 300 ग्राम और एक मचली का वेट था 270 ग्राम तो उस हिसाब से काफी अच्छा गुरोथ हुआ है 23-24 दिनों में अपना वेट डबल कर लिया इन्होंने तो काफी अच्छा गुरोथ है समझ में यह बात आ रही है कि डेंसिटी कम होने की वज़े से गुरोथ इनका अच्छा आ रहा है अब मैं आपको अपने फ्लॉक वाले टैंक के वाटर परामीटर चेक करके दिखाऊंगा कि मेरे टैंक में अमोनिया वगएरा सब कुछ कैसा चल ला चुकि इस 20,000 लिटर के टैंक में मैंने सिर्फ 6500 मचलिया डाली है और इनको मैं तीन से चार टाइम फीडिंग करा रहा हूँ है फिर भी मेरे टैंक में अमोनिया बिल्कुल कंट्रोल में है और आपकी जानकारी के लिए बता दू कि इसमें मैंने साथ से आठ दिन पहले मुलैसिस डाला था वह भी लगबग 4-500 ग्राम तबसे मैंने इसमें और यह फ्लॉक मैंने बनाया था सिर्फ 50 ग्राम प्रॉवाइटिक से 50 ग्राम प्रॉवाइटिक एक लिटर मॉलैसिस इसमें दाला था 500 ग्राम नंबग 20 में एट किया है लगब 10 किलो पड़ा होगा बागी सब कुछ बहतरीन चल ला है मेरे हिसाब से इसमें नाइट्रिफा कि लाइब चेकर करके दिखाऊंगा मेरे पानी के परामेटर कैसे हैं आप फुद देख पाएंगे और मैं फ्लॉक डेंसिटी भी आपको दिखाऊंगा चलिए इमाफ कॉन में मैं पानी निकाल लेता हूं इसका कि यह मेरा इमाफ कॉन हूँ कि इसको में सेटिल होने के लिए रख देता हूं जब तक हम दूसरे काम करते हैं तब तक यह फ्लॉक नीचे सेटल हो जाएगा फिर मैं आपको प्लॉक की डेंसिटी भी दिखा दूँगा और पानी प्सुवालिटी भी दिखा दूँगा तब तक चलिए अमोनिया आइड्रेट नाइटरेट वगरा चेक कर लेते हैं दोस्तों जब भी आप पानी के पैरामीटर चेक करें तो एक बात ध्यान रखिए कि किसी पॉट यह जग में पहले पानी निकालने इस तरह से यह देखें यह मैंने टैंक से पानी निकाला है इसको यहां पर रख देते हैं एक मिनिट वेट करिए इसका फ्लॉक नीचे सिटल हो जाए उसके बाद आपको एकुरेट रिजल्ट मिलेगा डारेक टैंक से पानी निकाल के कभी भी रिजल्ट ना चिक करें कभी भी आपको डियो चेक करना हो अमोनिया नाइट्रेट नाइट्राइट पीच वगएरा पीच से चेक कर सकते हैं लेकिन अमोनिया वगएरा बस सिर्फ एक मिनिट यह उससे विकम थोड़ा सा जैसे पानी आप निकालेंगे पॉड में तो देखेंगे फ्लॉग नीचे से कहते हैं कि पानी चेंज कर दिया है पता नहीं क्या-kya कमेंट बाक्स में बोलते रहते हैं तो दोस्तों इसा कुछ नहीं है आपको बेवकूप बना के मुझे कुछ मिल नहीं जाएगा जो रियल होता है वही मैं आपको बताता हूं दोका देना किसी को अच्छी वात नहीं है जो चीज है बिल्कुल साफ के लिए रहे हैं चलिए देखते हैं यह मैंने एक ट्यूब लिया है इसमें एक निशान लगा रहता है इस तरह से 5 ml का वहां तक मानी को भनना रहता है क्योंकि मैं खुद ही शूट कर रहा हूं दूसरा कोई वीडियो ही में बना रहा हूं टेस्टिंग में कर रहा हूं इसलिए थोड़ी दिक्कत आती है मैनेज कर दीजिएगा यह तीन ट्यूब में मैंने 55 ml भर दिया है अमोनिया चेक करने के लिए मैं इसको बिल्कुल कम भरूंगा क्योंकि अमोनिया हमको बार-बार चेक करना रहता है तो आदी से कम में भी काम चला लेते हैं ताकि किट हमारी ज्यादे दिन तक चले रिजल्ट सेम आता है उससे कोई दिक्कत नहीं यह हो गए है अब सबसे पहले मैं आपको दिखाता हूं यह नाइट्राइट नाइट्राइट के बोटल पर आप देख सकते हैं लिखा हुआ है पांच ड्राप इसमें से डालनी है एक, दो, तीन, चार, पांच पांच ड्राप हमने इसमें डाल दी है इसको रख देंगे साइड में उसके बाद आता है नाइट्रेट नाइट्रेट बोटल वन इसमें से दस ड्राप डालनी है बोटल वन से दस, बोटल टू से दस तो यह हम डालेंगे इसमें एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस इसको भी रख देंगे, साइड देंगे, इसको भी रख देंगे, साइड देंगे, उसके बाद बाहर ही आएगी पीएच की, पीएच, पीएच के लिए हमको तीन डॉप डालनी पड़ थी, एक, दो, तीन, इसको भी साइड में रख देंगे, पीएच, फिर चिक करेंगे आमोनीया, आमोनीया बोटल बन, यह फाइफ इमिल के लिए हमको अड़ करना पड़ता है, इसमें से आठ ड्राप, हमने आधे का आधा बहरा है, तो इसके लिए हम दो दू ड्राप डालेंगे, बोटल बन से दो, एक, दो एक, दो अमोनिया का रिजल्ट आने में लगबग चार से पांच मिनिट लगते हैं ये भी मिस साइड में रख देता हूँ अब वीडियो लगबग चलती रहेगी वीडियो मैं कट नहीं करूँगा तब तक आप से कुछ बाते करेंगी फोकस हमारा इन्हीं पे रहेगा ताकि बाद में कोई ये कमेंट करके ना बोले कि भाई पानी बदल दिया और रिजल दिखा दिया तो जहां तक मेरा तजुर्बा हुआ है और मैंने अब तक जो सीखा है उसके हिसाब से अगर मैं आप लोगों को बताऊं तो बायो फ्लॉक अगर आप लोग करिए ठीक है अच्छा है लेकिन हाई डेंसिटी मत करिए बहुत ज्यादा मचलियां मत डालिए इसमें सुरुआत अगर आपको करना है ट्रेनिंग आप लेंगे कहीं से तो आपको बताएंगे कि दस हजार लीटर से आप दस कुंटल प्रोडक्शन ले सकते हैं एक हजार मचली डालिए उनको एक किलो किकल लीजिए इंपॉसिबल है ऐसा नहीं हो पाएगा ऐसा हो ही नहीं सकता है मैकसिमम दस हजार लीटर के टैंक से आप स्टार्टिंग में तीन से चार कुंटल तक प्रोडक्शन ले पाएंगे उसके बाद जब आप सीख जाएं काईदे से आपको हर चीज की जानकारी हो जाया आप एक्सपर्ट हो जाएं तो उसके हिसाब से आप बढ़ाईए लेकिन स्टार्टिंग में एकदम सिर्मत डाल दीजिए वनना आपको नुक्सान हो जाएगा कि यही गलती मुझे लगता है मैंने भी की थी चूंकि मेरा टोर्टल वाटर कलचर था लगभे नहुदert से इसतालीमे का बीस हुद का फीर जार लीटर के मैरे यह वाले टैंक है यह वालना टैंक और यह तकानलीमम में यह हो गए और मेरा जो छोटा वाला टैंक है इसके हॉस्पिटल टैंक बोलता हूँ वो मेरा 3000 लिटर का है 3000 से 3500 लिटर तो लगबक 43000 लिटर का मेरा कल्चर है और उसके लिए मचलियां मैंने मंगवाई थी पांचाजार दोसो पांचाजार मुझे लेना था दोसो मैंने एक्स्ट्रा ले ले थी कि मौटल्टी होगी अगर कुछ तो 200 मचलियां अगर मर भी जाएंगी तो मेरी 5000 बच जाएंगी लेकिन अब मुझे समझ में आ रहा है कि मैंने ज्यादा मचलियां ली तो इस उनमें जहर डाल दिया गया था इस वज़े से मरीथी वरना मेरा इतना नुक्सान नहीं होता फिर भी जो है खुदा की जो मर्जी होती हो ही होता है इसमें इसान क्या कर सकता है बुरा चाहने वाले लोग बुरा चाहते हैं लेकिन बंदे के बुरा करने से हर बंदे का बुर होता है लोग समझते हैं कि किसी का बुरा करके बहुत बड़ा नुकसान कर देंगे पर ऐसा नहीं है दोस्तों अलात अलाँ तको देखता है कि वह उससे अच्छा बदला उसको अता कर देता है और लोग समझ भी नहीं पाते हैं तो चलिए बाते बहुत सारी हो गई और मुझे लगता है टाइम भी हो गया है तीन-चार मिनिट हो गया होगे और कैमरा मैंने आफ नहीं किया है नहीं पॉस किया इसको और रिजल्ट आप देख सकते हैं अब मैं आपको इसको कलरज चार्ट से मैच करके दिखाऊंगा कि कौन कौन सा क्या है यह मेरा कलर जाट है इसको ले चलता हूं मैं बाहर यह दस्तो मेरा छोटा वाला टैंक है जो भी बन पड़ा हुआ सबसे पहले चिक करेंगे अमूनिया दूख होनी की वज़े से काफ़ी रिजल्ट समझ में ही आ रहा है दोस्तों कि मैं खुदी शूट कर रहा हूं देख सकते हैं आप जीरो पॉइंट टू फाइफ जीरो जीरो से जीरो पॉइंट टू फाइफ के बीच में यह आ रहा है सुरी दोस्तों वहां पर लाइट समझ में नहीं आ रही थी इसलिए में फिर वहीं पर आ गया हूं यह मेरा प्येच का है पीच आप देख सकते हैं सेवन पॉइंट सिक्स बढ़िया है साथ से आठ के बीच में होना चाहिए यह अमोनिया वाला बॉटल है यहां पर आप देख सकते हैं 0 से 0.25 के बीच में बिल्कुल ना के बराबर अमोनिया है बिल्कुल है ही नहीं यह है नाइट्रेट नाइट्रेट मेरा मैच कर रहा है 10 ppm क्योंकि नाइट्रिफाइंग बेक्टिरिया एक्टिएट हो गया है और यह 0 से 0.25 के बीच में दिखा रहा है नाइट्रेट क्योंकि नाइट्रिफाइंग बेक्टिरिया में अमोनिया को नाइट्राइट में चेंज करते हैं फिन नाइट्राइट से नाइट्रेट में यह होता है उसके बाद इसको खत्म कर देते हैं तो यही था दोस्तों यह मेरी मास्टर टेस्ट कीट है मैंने पूरी मंगवाई थी शुरू में अभी तक चल रही है तो दोस्तों आज के वीडियो में बस यही अपड़ेट देना था मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी ताइंक पानी कम करते हैं तो फिर आपको मछनेओं का वेड ने द्काओंगा लाईव तब तक के लिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में आज के लिए वस इतना ही और आपश्त झाल झाल